बिपक्सी बिहीं जस्तेई बने को भनिये को समसदमा सरकार लाई समर्थन दिये का दल हरुपनी आफ लाई बिपक्सी दावी गरी नहीं रहे कासं केही समय अगी सरकार लाई समर्थन दिये रा आफ बिपक्सी मा नहीं रहे को भनिये को निपाली कंग्रेश ले समसद को प्रमुख बिपक्सी दल को मान्यता पाई शके कुछ अहिले भर्खरै सरकार बाट बाहिरे को राष्टिय सोतंत्र पाटिले पनी आफ नो समर्थन सरकार लाई जारी रहे को भन्दै आफ बिपक्सी दल मा रहे को दावी गरे को स सरकार लाई समर्थन जारी राखने तरह सरकार बाच बाहिर नई रहेर आफलाई विपक्सी दल घोषणा गरने दल हर को संख्या समसद मा बढ़ी को छा नमस्कार मौ सान्ति गिरी यहो निव्ज जैट टुडे रबिल आमे साने ले आफनो पाटी सरकार बाट बाहिरी दे गर्दा गरेको पत्रकार सम्मेलन मा बिभिन संचार माध्यम तथा तेसका संपाद घरू मा थि आफनो पच्छी लागे को र आफलाई सरकार बाट हटाउन र आपनो सामसद पद खारेज गराउन भुमिका खेलिको भंदै आरोप लगाए नेपाली मीडिया माथी आपनो बहिर गमन को आरोप लगाउदै गर्दा रबिले पत्रकार सम्मेलन बाटे भारत का प्रधान मंत्री मोदिलाई गुहार न भने चुकाई नन उनको अभिवेकती सुन्दा लाख थेओ अहिलेने मोदि आयरा हस्तचेव गरेरा उनको पद जोगाई दिने शन नेपाली प्रेसलाई सम्भोधन गर्दा रबिले किना गुहारे भारतिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदिलाई आम शर्वशाधारन आस्चरहे माशन नेपाल को सत्ता को साचो दिल्ली संग रहेको छ यो प्राय नेपाल को राजनितीमा प्रयक हुदेई आयको सब्द हो नेपाल को राजनितीमा भारत को ठाडो हस्त सेप रहे को तत्यों बिला बिला सार्वजनिक हुदै आयको छो यति मात्रे होईन भारत को चाहाना मा मात्रे नेपाल मा सरकार बन्ने कुरापनी सुनिदै आयको छो उनतो 2007 साल को क्रांती सफल हुनुमा पनी भारत को महत्तोपूर्ण भुमिका रहे को सुन्न पाइन्छ 2007 साल मा ततकालिन राजार राडा र नेपाली कोंग्रेस का बिज भारत को राजधानी दिल्ली मा त्रिपक्षिय सम्झाउता भायको थियो जसलाई दिल्ली सम्झाउदा पनी भन्ने करीं छ त्योही बेला देखिने नेपाल को राजनेती मा भारत को हस्तचिप रहन छ भन्ने भास्य श्तापित हुदेई कईयो नेपाल को प्रजातांतरिक आंदोलन होस या 2022-2033 को जन आदोलन होस सबय मा भारत को प्रतक्षा समलोक नता रहद आयको तथ्यालाई नकारन सखिनन नेपाल मा संकर्ट पैदा हुदा होस या सत्ता उथल पुथल हुदा होस भारत लाइ समझने हरू को ताती ठूलाई छ आपनो पाटी लाइ संकर्ट परेमा वाकुनै राजनितिक स्वार्थ पुरा गर्णो परेमा नेपाल का नेता हरू भारत सम्म फुग्ने करे काचन दिल्ल सहयोग पाइन चो भने माना सिक्ता प्रतेक राजनितिक दल हरुमा छो आपनो समस्या विदेसी संग राखदा मुलुक कुट नितिक कमजर हुन्च भने हेका राजनितिक दल हरुले राखदाईन जसका कारण देशको राजनिति सधाई अस्तेर भाई रहां छो नेता हरुले बिला बिला भारत को होस्त सेपलाई सुईकार दई आये का छन। मुह्य मुझे मंतर वो ओनने गुजरत मा वां के पाई भारत बहुता है। वे जानने भारत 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 मुझे अपत नेपाल. कमी पर दे नेपाल भारतyu थे निस्से पुएने। आईतबार मात्रईनी बर्तमान ग्रह मंत्री तथा राष्ट्य सोतंत्र पार्टी का धक्ष रवी लामी छानेले भारत का प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधिलाई गुहारे काशन। मोधि जी जो लोग आपके नाम पे यहां पर लुट रहे हैं वो लोग नेपाल और भारत के संबन्दा आगे बढ़ाने का नहीं सोच रहे हैं। को लग रहा होगा हमारे समंद्र बहुत उजाई पर चड़ी गई है। यह बोलने वाली बात है। यह लोग जो एजेंट बंद कर काम कर रहे हैं। उन पर विश्वास करना बंद कीजिए, सीधी बात कीजिए आप। कोई एजेंट आपके लिए आपका ये इंडिया का लाइने करके यहां पर जो चला रहा है वो धंदा को बंद कीजिए। अगर आपको सच लगता है कि नेपाल और भारत बहुत अच्छे मित्रे और हमारे रिलेशन अच्छा बनानी चाहिए तो बीच में कोई आदमी मत भेजिएगा, कोई पत्रकार को मत भेजिएगा, कोई एजेंट को मत भेजिएगा, कोई प्रकास को मत भेजिएगा, सीधी ब वो आपे देश के लिए भी आनिकार के और इन लोगों के बजे से हमारा संबंदक कभी भी आचा नहीं होगा आज राष्ट्रवादी बनना हो तो इंडिया को गाली करने के लिए लोग मजबूर हो रहें ये लोग ये बना रहें इनको अपने आज नेपाल भारत का रिलेशन आवकर अच्छा चाहते हैं आप इसको हटाईए ग्रिहा मंत्री भई सके का ब्याक्ति ले नेपाल को आंतरिक मुद्धा भारत संग किन जोडे भन्ने प्रस्ण उपजियेको छ लामी छाने को यो अभी ब्याक्ति ले उनिमाने दोहरो चरित्र रहे भन्ने प्रस्ट देखाएको छ पत्रकार हुदा कारेक्रम चलावदा लामी छाने भारत को खुबई बिरोद गर्थे तर आज भारत प्रती यूटन हुनुले बिभिन्न प्रस्ण उपजाएको छ लामी छाने ले ग्रह मंत्री र सामसत पद गयेको रोस नेपाली मिडिया मा थी पोखे काशन यसले उनको अपरी पक्वता प्रस्ट रुपमा जलकाएको छ राजनिती गर्ना मांचेले हार जीत सबैलाई सोभाविक रुपमा ग्रहर गर्ना सक्नु पर्छ तर लामी छाने ले भने सत्ता बाट भायको बहिर गमन सहन सकेन र नेपाल को कुटनिती माथी प्रस्ट रुपमा उनले भारतिय प्रधान मंत्री मोधिलाई आफवान गरे तियो उनलाई नाई थाहा होला तर यसले उनलाई कमजोर पारने देखिन सा अब वांको त्यो किसिम को उन्त अब वांले के हैसेतली मोधिलाई आवान गरे तो बुझ देना आई नाई नाई तर यह वांको जुन वांले तो लागदेना आई नाई नाई पॉपुलारी वांको पार्टी ले पाकते तो यह वड़ा नेपाली जन्ताले अईले तो अमरो स्थापित थुला पार्टी हरुको दुस्चरीतर में वांको नाई पन बात चैंज जन्त वाक को बेर यह अल्टिनिटी केसे के पाने रहा आशा को यह दियो रूपमा आख हो नेपाल को राजनितिक दल हरुले पनी भारत ले नेपाल को मा मिलामा हस्त छेप गरेको आरोप लगाउचन। नेपाल को राजनितिक दल हरुले के कारण भारत नेपाल मा थी दा भी बने को हो इली एक सब्सक्राणा ऑ्रुले बिल्यों करते से इली एक स्थेद्धा को परने काम कनाद परी ककुए सब्सक्त करते हो गरें यह अर वुलिय पनि, हमयो महान महाँड़ करने, क्यों पोजितिव पुजितिछ, अब हम अस्तिर्ता प्यपजी। अपनि जहा पिपाईबगों कहल Êए, क्यों चाना नचाना ही पनि, और भालेट्टम अदेयले कालThe Bharहत परेच देल्लीम। लामी स्थानेले भारतिय प्रधान मंत्री मोधी संग गुहार मांगनुले नेपाल को राजनिती भारत संग जोडियेको छ भन्ने तत्यलाई उजागर गरेको छ सत्ता गठबंदन बाट राष्टिय शोतंत्र पाठी बाहिर देई गर्धा समसद मा नेकपाय माले का अधक्स्य केपिसर मा ओलिले रविको सामसद पद खारेज गर्ने अदालत को फईसला माथी प्रश्न उठाए उनले रविमाथी अन्याय भाय को बताऊन पनी भाय तर ओलिले एसरी शोतंत्र पाठी का सभापति को तारेफ गरी रहदा तेस पचाडी को उद्देश के होला भनेर आकलन गर्न थालिये कुस अधिकाम सले ओलिको एस अभिबेगति को पचाडी राष्टपति निर्भाशन को स्वार्थ देखे का सन् राष्टपति निर्भाशन अगे कुनेई पनी दल्लाई चिधाउन न शाहने ओलिको शाहनाले ने उनलाई रविलामेशाने प्रतिको उद्दार रहन बाध्य बनायको हुन सक्षा आउनी फागुन 28 गती राष्टपति विद्यादेवी भंधारी को कारेकाल सकी देशा राष्टपति भंधारी को 5 बर्शे कारेकाल फागुन 28 मा सकी न लागेको हुन संगी येता पची पहिलु पटक भहयको आम निर्भाशन 2004 मा भंधारी राष्टपति मा निर्भाशन न वागुंद 10 मा वागुंद 13 मा राष्ठपती का लागी रवागुंद 16 मा उपर राष्ठपती का लागी उमेद्वार को मनुनर्यन पत्र दर्ताको कारे सुची निरवाअचन आयूगले प्रकासन गरे को हू नया राष्टरपती चोयन का लागी तयरी तिब्र पारी एका बेला राजनितेक दल हरुपनी सक्रिये भहाएका छन। मौवदी केंद्र का अद्धक्सी पुस्पकमल दाहाल परचंड सरकार को नेतरितो गरी रहाएका छन। उनलाई संग्सत को दोस्रो ठुलो दल एमाले लगायत का अन्ने पाटी हरुले समर्थन दिये का छन। परचंडा का पछिल्ला अभिबेक्तिली पनी सहज रूम्मा एमाले लए राष्ट्रपती न दिनी संकेत गरी रहाएको छन। बरु कांग्रेस लए राष्ट्रपती दिदा परचंडालाई सहजोने अनुमान गर्ना थाली एको छ एसई बाटो मा परचंडापनी हिन्नी संभावना पनी कम छैन। एमाले को वडान संगिय संग्सत को दोस्रो ठुलो दल नेकपा एमाले सरकार निर्मान मा महतो पुण भुमिका खेले को पाटी हु। प्रचंड नित्रतो को सरकार लाई समर्थन गर्दा एमाले को भाग मा राष्टपती र सभामुक परेको थिय। प्रचंड नित्रतो माववादीलाई धिये पनी राष्टपती आफुसंगई राकने दाउमा एमाले चा। एमाले ले राष्टपती चोयन का लागी सहयोगी बनने अपेक्चे सैत एमाले ले राष्टपती संग जूड़ियेका स्वर्थ पुरा गर्ना का लागी सत्तारूट दलके दुई सिर्षनेता बीच सामती उने संभावना निकई कम छा। उत्साहित कांग्रेस सत्तारूट गठबंदन वित्र सरकार निर्माण भायको एक महिना मैं खटपट सुरू भाई सके को सा। उपपरद्धानमंत्री सहित सरकार मां 100 बागी भायको राष्ट्रिय सोतंद्र पाटी 22 दिन मैं बाहिरी ये को सा। सत्ता गठबंदन निर्माण गरदा भायको सह मती कायर नुन नव भायको बंदै राष्ट्रकार बाट बाहिर येको हो। सत्ता गठबंदन भित्रको बिबाद बर्दै जादा कांग्रेस बने उत्साहित भायको छ। सत्तारूर दोलहरू बिस बड़ेको बिबाद को भायदा कांग्रेस ले उठाओने देखियेको छ। प्रधानमंत्री परचंड आभू सुरच्छी तुना का लागी पनी कांग्रेस को मेद्वारलै राष्टपती बनावने कस्रत माचन। कांग्रेसले पनी राष्टपती पाउने आसाले नैं प्रधानमंत्रेलै विश्वासको मद्धियेको अनुमान गरन सकिनच। राशोपा संगकु सह मती भंग गरेका प्रधान मंत्री परचन डले यह माले संगकु समझोतलाई कायर नून गरने मा आसंका छो देश का सातेई प्रदेश मा मुख्य मंत्री ले सफ़त ली शके का सन सात मद्धे चा उटा प्रदेश सरकार ले समसद वाट समर्थन पनी पाईश सके को सह भने चा उटाई प्रदेश मा सरकार पनी बनी शके को सह तर ये उटा प्रदेश शुधर पसीम प्रदेश मा भने सफद लीः सके का मुख्य मंत्री ले समसत को अनुमोदन पाउन सके का सैनन। मुख्यमंत्री संगई सफद लेका दोई मंत्री ले अहिले सम्म मंत्रालाई पनी पाउन शके का सहिनन। नागरिक उनमुक्ति पाठी को विश्वास को मतमा भर परने सरकार अहिले उनमुक्ति पाठी लाई मनाउन लागी परेको सर। अन्य प्रदेश मां मंत्री परिशत गठन भईशक्दा समेट सुदुरपसिम प्रदेश मां भने विश्वास को मत समेट प्रदेश सरकाले लिना सके को शाइना 27 गते एमाले का संसदिय दलकान नेता राजेंद्र सिंग राउल मुख्य मंत्री मां न्यूक्त भाय का हुन उन्य नेकपा माववादी केंद्र नागरी कुन मुक्ति पाठी र राप्रपा को समर्थन मां मुख्य मंत्री मां न्यूक्त भाय का हुन मुख्य मंत्री मान न्युक्त भाय को एक महिना पुग्ने लाग दापनी राओल ले विश्वास को मतलिये का सहिनान उनलाई नागरिक उन्मुक्ति पार्टी को समर्थन रहदैन की भने आसंकार है को थियो तेसेले नागरिक उन्मुक्ति पाठी को माक सम्भधन गरी दिना भन्दै मुख्य मंत्री राउल मुख्य मंत्री भाय लगत्ते लाम समय कार्फान्डो बसे काषपांडो बसाई का क्रमा उनले नागरिक उन्मुक्ति पाठी को मांक सम्भधन के लागी प्रधार मंत्री पुष्पकमल दहाल प्रचंड इमाले का अधक्ष्य क्येपिसर मां उली लगायत का नेताहरुसंग भेट घार चल्फल गरे का थिये सकार्थ्मक छल्फल पची राउल प्रदेश फर्किये का हुन अहिले पनी मुख्यमत्री मां आफुलाई विश्वास को मत पाइन छा पाइन दोधार का वीच सुदर पसिम का बुख्यमत्री राजेंद्र सिंग राउले 25 मांग मां विश्वास को मत लिने तैयरी शुरु गरे का शन यद्धेपी नागरिक उन्मुक्ति पाथिले पनी विश्वास को मत लिने प्रति वदता जनाये को राउल को भनाई छा नागरिक उन्मुक्ति पाथिले विश्वास को मत लिने प्रदेश सर्क्यार नागरिक उन्मुक्ति पाथिले रेशम चौधरी को रिहाई नभा पचित थप संकत मा परेको थियो। पचित थप संकत मा परेको थियो। चौधरीलाई रिहागर्न माग गर्दे परेको रीट मा उच्च अदालत ले कारण देखाओ आदेश जारी गरेको थियो। उच्च अदालत दे पायल मा उच्च प्रेशन परमादेश रीड दरता भायको थियो। नाइदेश अर्जुन प्रेशाद कोईरलाखो इजिलास ले औरको पक्षलाई पनी बोलाऊना आदेश तियेको हो। औरको पेशी उनांतिस गतिलाई तोकियेको था। मुख्यमंत्री राउल्ले विश्वास को मतली न न सक्दा सरकार समेथ विस्तार हुन सक्येको थाईना। मुख्यमंत्री राउल्ले सपत खायेके दिन मावबादे केंद्रबाट संसदिय दलकानेता खगराज भटर रो एमाले की संतोस थापाले बिना विभागिये मंत्री को रुप माँ सफत लिये का थे। मुख्यमंत्री राउल्ले विश्वास को मत न पाउदा उनिहरू बिना विभागिये मंत्री बने का शन। नियुक्त भाई का मंत्री जिमेबारी विहिंत भाई का शन्ने सरकार विस्तार हुना न सक्दा मुख्यमंत्री कारले सहीत सातुते मंत्राले को जिमेबारी मुख्यमंत्री राउल्ल संगई शा। लामसमै विभागिय मंत्री नहुदा मंत्रालाइका कामकाच समेथ प्रभावित बने काशन। नीय刁क्त भाईको एक महिना भीत्र प्रदीस सभावात्र विश्वास को मतली सकनू पने। समिधान मा वेवस्ता भाय अनुसार, मुख्यमंत्री रावले माग 25 गते भित्र विश्वास को मतलीने तैरी गरे खाहुन। तिरपन सदसिय सुदूर पसिम प्रदेश सभामां बहुमत के लागी 27 समत आउसे पर्छा। महुबादी का सभामुख भाहेक 10, एमालेका 10, र राप्रपाको एक गरी सत्ता पक्षेमा 21 मत रहेको छ। साथ सीट रहेको नागरी कुन मुक्तिले साथ दिये मात र सत्ता पक्षेको बहुमत पुगने देखिन छ। प्रदेश सभामा प्रतिपक्षिमा कांग्रेस का 19, 21, एकिकर्थ समाजबादी का 4 र एक जना सोतंत्र रहेकाशन। नागरी कुन मुक्तिले समर्थन न गरे, मुख्यमंत्री रावले विश्वास को मत पाउन शक्ने अवस्ता छाईन। यद्धेपी विश्वास को मत लिदा, नागरी कुन मुक्तिले विश्वास को मत दिन छा, दिदेना त्यो भने हेन बाकीने रहेको छा। सरकार बने को थोरे समयमा नहीं, येस नया सरकार ले धेरे उतार चड़ाब जेली सके कुछा। कहिले आफुले चाहेको मंत्राले न पाएको मा सरकार मा पुगे का पाठी का मंत्रीले ने मंत्राले को पदभार क्रण गर्न आनाकानी गरे भने, अहिले सरकार मा रहेको योटा दल ने बाहिरिये कुछ। इस्तिर सरकार भन्दै लागी परे का दलहरू फेरी पनी इस्तिरता को लागी संगर्शनाई गरी रहे का देखिन छन। आसन्न राष्टपती निर्भाशन नभए सम्म सत्ता को गर्जोड कस्तो हुने हो अलमल कायमे रहे को देखिन छ। हस्त आर्चोलाई निउस्जेट टूडे एतिने हामे सभाईलाई पिदा दिनोस नमस्कार